ओके, आज मैं आपको इन्फिनाइट सीरीज का लेक्चर छः लेके आया हूँ और ये लेक्चर छः आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। और इससे पहले अगर आपको लेक्चर फाइव देखना है, लेक्चर फोर देखना है, लेक्चर थ्री, तो आप मेरे प्लेलिस्ट चैनल में इनका चैनल बना दिया गया, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। और नहीं तो आपका डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक रहेगा तो वहाँ पे आप देख लीजिएगा। और हाँ, अगर आप लेक्चर सिक्स देख रहे हैं तो कम से कम आप लेक्चर फाइव फोर थ्री टू देख लीजिए ताकि आपको वहाँ पर कॉन्सेप्ट मिल जाए और समझने में कोई दिक्कत नहीं हो। और यह है आपका लेक्चर सिक्स। और आपको अगर मेरे Telegram channel पे जुड़ना है तो Telegram channel डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप हमारे Telegram channel पे क्या कर सकते हैं, ऐड हो सकते हैं। ओके, जैसा कि अब हम यहाँ पे टर्म को लेके चलते हैं। ये Cauchy general principle of convergence है किसी सीरीज का। ये आपका इसको कॉची कॉची के द्वारा ये दिया गया था, जनरल है, ये जनरल टर्म है जिसको हम cauchy convergence criterion भी कहते हैं। इसका दूसरा नाम क्या है, cauchy convergence criterion. इसका इसको आप Cauchy general principle of convergence for series से भी कह सकते हैं। इसका थ्योरम का स्टेटमेंट क्या है, ये आपका पार्ट टू में सबसे ज़्यादा बार पूछा गया क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है, इसको आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट लिखा हुआ है a necessary and sufficient condition, मतलब हमको दोनों कंडीशन से इसे प्रूफ करना पड़ेगा, नेसेसरी कंडीशन से भी और सफिशिएंट कंडीशन से भी। फॉर ए सीरीज, मेरे पास एक सीरीज है सिग्मा ए एन जो कि कन्वर्स है, कन्वर्स करता है कब, जब epsilon is greater than zero और there exist a positive integer m, तब मेरे पास एक पॉजिटिव रहना चाहिए, एम भी कैसा टर्म रहना चाहिए, positive, such that mod a m plus one, a m plus two, a m plus three dot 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 a n less than epsilon, जो कि आपका एप्सिलॉन से क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, for all n is greater than equal to क्या होता है, एम। अगर इस तरह का कंडीशन होता है तो वो सीरीज क्या हो जाता है, कन्वर्स होता है। अगर आपका ये कंडीशन फुलफिल कर दिया तो हम बोल देंगे कि मेरे पास जो सीरीज सिग्मा ए एन है वो क्या होगा, convergence होगा। ओके, हम चले प्रूफ पे चलते हैं। प्रूफ पहले नेसेसरी कंडीशन को लेंगे फिर सफिशिएंट कंडीशन को। नेसेसरी कंडीशन में मान लेते हैं कि मेरे पास कोई सीरीज है सिग्मा ए एन जो कि कन्वर्जेंट सीरीज है, तो हम कन्वर्जेंट सीरीज को यहाँ पे रख लिए। अब हम मेरा टारगेट क्या है, we have to prove that for any epsilon is greater than equal to greater than zero there exist m, जहाँ पे एम बिलोंग्स करता है किसी नेचुरल नंबर को, such that mod a m plus one, a m plus two, a m plus three dot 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 a n is less than epsilon for all n is greater than equal to m. ये मेरा मेन टारगेट हो गया। तो चलिए हम जानते हैं कि मेरे पास अगर सीरीज कोई ए एन है तो हम उसके हिसाब से कोई एस एन मान लेते हैं। यहाँ पे मानते हैं let S n be the sequence of the partial sum of the series a n. S n कोई पार्शियल सम है और हम मान सकते हैं, फिर यहाँ पे लिखे हैं कि एस एन बराबर हम लिख सकते हैं A one plus A two plus A three plus A four plus dot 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 A N for all n belongs करता है किसी नेचुरल नंबर को। तो ये यहाँ पे ऐसा लिखा गया। अब हम जानते हैं कि since sigma A n is convergent, क्योंकि हम शुरू में ही मान चुके हैं कि मेरे पास सिग्मा ए एन क्या है, कन्वर्जेंट है, तो इसका ये मतलब है कि उसका सीक्वेंस भी कन्वर्जेंट होगा। तो इसका सीक्वेंस एस एन भी आपका क्या हो चुका है, कन्वर्जेंट हो चुका है, क्योंकि हम जानते हैं कि सीक्वेंस भी आपका सीरीज का टर्म है। अगर सीरीज कन्वर्जेंट है तो कन्वर्जेंट, अगर सीरीज डाइवर्जेंट है तो सीक्वेंस भी क्या होगी, डाइवर्जेंट। तो इसका ये मतलब है कि एस एन आपका क्या हो गया है, डाइवर्जेंट। और जब कोई डाइवर्जेंट होता है तो हम यहाँ पे कंडीशन लिखते हैं, तो sequence S n is a Cauchy sequence हो गया, क्योंकि कोई भी कन्वर सॉरी डाइवर्जेंट नहीं है, ये कन्वर्जेंट है। अगर कोई भी सीक्वेंस कन्वर्जेंट होता है तो वो काउची सीक्वेंस को क्या करता है, फुलफिल करता है। ये सीक्वेंस का टर्म है, उस सीक्वेंस में आप जाके देख सकते हैं। तो इसका ये मतलब है कि ये किसी कंडीशन को फुलफिल करेगा for any epsilon is greater than zero, जहाँ पे एम बिलोंग्स करता है किसी नेचर को, S n minus S m is less than epsilon for all n is greater than equal to one. ये काउची का कंडीशन था। काउची का कंडीशन हम कैसे देखे थे, ए एन माइनस में ए एम हॉल का mod is less than epsilon, जहाँ पे ए एन क्या रहता था, उसका आपका सीक्वेंस रहता था। उसी तरह यहाँ पे एस एन सीक्वेंस है तो S m minus one minus epsilon is S n minus S m whole का mod is less than epsilon for all n greater than equal to one m. इसको हम इक्वेशन क्या मान लेते हैं, फर्स्ट मान लेते हैं। अब हम जानते हैं, हम यहाँ पे लिखते हैं एस एम बराबर A one plus A two plus A three dot dot A m है, और एस एन बराबर A one plus A two plus A three, इसके बीच में ए एम भी रहेगा और ए एन भी रहेगा, क्योंकि हम जानते हैं n is greater than equal, इसका मतलब है एन एम से बड़ा है, तो बड़ा है तो इसका मतलब एन को बड़ा रखना पड़ेगा और एम को छोटा रखना पड़ेगा। तो अब हम इसमें इतना को यहाँ से लेके यहाँ तक के टर्म को एस एम लिख सकते हैं, और बाकी के टर्म को यहाँ पे लिख दिए ना। फिर उसके बाद एस एम प्लस में उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। तो इसका ये मतलब है कि S n minus S m. अब फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट में चलते हैं। फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट में देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, S n minus S m whole का mod is less than epsilon. तो इसका ये मतलब है कि हम फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट में S n minus S m के जगह पे इतना को लिख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जैसे लिखे तो A m plus one plus A m plus two plus dot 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 A n is less than epsilon, और हमको तो यही प्रूफ करना था। मेरा टारगेट क्या था यहाँ पे, we have to prove that ऐसा और ऐसा हम क्या कर चुके हैं, प्रूफ कर चुके हैं यहाँ पे, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब हम सफिशिएंट कंडीशन को ले लेते हैं। सफिशिएंट कंडीशन में उल्टा हो जाता है मेरे पास, जो मेरे पास रहता है मतलब जो प्रूफ किए हैं वो रहता है और हमको कन्वर्जेंट प्रूफ करना होता है। तो मान लेते हैं आपका एस एन कोई क्या है, ए एन क्या है, कोई सीरीज है और इसमें एप्सिलॉन यहाँ पे सीरीज है such that for any epsilon is greater than equal to zero, greater than zero there exist m belongs करता है किसी नेचर को, और ये कंडीशन हमको दिया हुआ है। इसको हम इक्वेशन क्या मान लेते हैं, टू, और हमको प्रूफ करना है कि सीरीज ए एन क्या है, कन्वर्जेंट है। और हम ऐसा पढ़े हैं अभी जस्ट ऊपर में देख के आए, S n minus S m ऐसा होता है। हम अभी ऊपर जस्ट पढ़ के आए हैं। तो अब हम फ्रॉम इक्वेशन टू को अगर लिखना है, क्योंकि टू का कंडीशन हमको दिया हुआ है, तो इसका ये मतलब है कि इतना गो के जगह पे हम S n minus S m लिख सकते हैं। हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं। और ये काउची सीक्वेंस है, काउची सीक्वेंस क्या बोलता है कि एस एन आपका क्या हो जाएगा, कन्वर्जेंट हो जाएगा। अगर कोई सीक्वेंस कन्वर्जेंट होता है तो उसका सीरीज भी क्या हो जाता है, कन्वर्जेंट होता है। तो इसका ये मतलब है कि सीरीज जो है ए एन भी आपका क्या हो गया, कन्वर्जेंट हो गया, और वो भी काउची सीक्वेंस के हिसाब से है। तो यहाँ पे ये गया कि अगर कोई सीक्वेंस कन्वर्जेंट है तो उसका सीरीज भी कन्वर्जेंट है, और हमको प्रूव करना था सीरीज ए एन कन्वर्जेंट है, और जैसा कि हम यहाँ पे क्या किए, प्रूफ कर चुके हैं। तो ये था आपका कंडीशन। अब हम नोट को थोड़ा देर के बाद देख लेते हैं। तो ये था आपका यहाँ पे, अम, Cauchy general principle of convergence for series, जिसका दूसरा नाम था cauchy convergence criterion. तो इसका ये कंडीशन हम यहाँ पे दो कंडीशन लिए, necessary and sufficient condition. Necessary से कंडीशन में हमको ये प्रूव करना है, सफिशिएंट में यहाँ से जाना है, ऊपर जाना है, और आपका क्या करना है, नेसेसरी में, अ, कन्वर्जेंट रहता है तो ये प्रूव करते हैं, सफिशिएंट में ये मेरे पास रहता है और कन्वर्जेंसी क्या करते हैं, प्रूफ करते हैं, जैसा कि हम यहाँ पे पूरा टर्म को देख चुके हैं। तो आप इसको देख के लिख लेना, ताकि एग्जाम में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपका एग्जाम में ये क्वेश्चन बहुत बार आता है। अब हम इसका थोड़ा सा एक और टर्म को ले लेते हैं, यहाँ पे नोट के रूप में यहाँ पे लिखा गया कि अगर सीरीज कन्वर्जेंट नहीं है, अभी इससे पहले हम देखें कन्वर्जेंट है, तब अगर सीरीज कन्वर्जेंट नहीं है तो ये किस कंडीशन को फॉलो करेगा, तो if and only if there exist epsilon, there exist epsilon का मतलब कुछ एप्सिलॉन के लिए ये ऐसा करेगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे A M plus one plus A M plus two plus A M plus three dot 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 A N, जैसा कि वहाँ पे लेस देन रहता था, अब यहाँ पे क्या रहेगा, ग्रेटर देन इक्वल टू रहेगा, ग्रेटर देन रहेगा। हाँ कुछ एन के लिए याद रखिएगा, कुछ, कुछ के लिए, सभी के लिए ये सेटिस्फाइड नहीं करेगा, कुछ के लिए ये ऐसा होगा जो आपका ए-, ये एप्सिलॉन से क्या हो जाएगा, छो-, बड़ा हो जाएगा, कुछ के लिए एप्सिलॉन से क्या होगा, बड़ा होगा, जैसा कि ये है आपका कन्वर्जेंट नहीं होने का शर्त। ओके, तो ये आप जैसा कि देख सकते हैं। ओके, अब हम यहाँ पे ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको हम नेक्स्ट क्लास में देख लेंगे। और ये है आपका काउची का, काउची का general principle of convergence for series, जिसको cauchy convergence criterion भी कहा जाता है। ओके, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, जितना लोगों से आप शेयर कीजिएगा उनको ये इन्फॉर्मेशन मिलते चला जाएगा। और आप, अ, को किसी भी चीज़ का कोई भी डाउट है, आपको किसी भी ऑनर्स में, अ, मतलब फिजिक्स में या फिर केमिस्ट्री में और हिंदी में, तो आप हमसे मैसेज कर सकते हैं, इस, अ, टेल, मतलब इस पर आप, अ, कमेंट कर सकते हैं, आपको वहाँ पे देखेंगे, अगर हो जाएगा अवेलेबल तो हम आपको सोल्यूशन दे देंगे। Thank you.